जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। जैसे कि हम लोग WALTAIR DIVISION का TECH-III वाला पेपर सॉल्व कर रहे थे, जो कि आप लोग का 4 नवंबर 2023 को कंडक्ट हुआ था। इसमें हम लोग 55 क्वेश्चन तक हो गया था। तो चलिए आज 56 नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करने का कोशिश की करते हैं। चलिए तो आप लोग भी रेडी हो जाइए। जैसे कि क्वेश्चन में हम देख रहे हैं, यहीं पर 56 क्वेश्चन में चलते हैं। If the disciplinary authority of a charged official is also involved in the same case, this case should dealt with by the। ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं, यदि किसी आरोपित अधिकारी का अनुशासनिक अधिकारी भी उसी मामले में शामिल है तो इस मामले को किसके द्वारा निपटारा जाना चाहिए। तो देखिए जो इसमें डिस-, डिसिप्लिनरी अथॉरिटी जो होते हैं, ये आप लोग पूछ रहा है कि जो चार्ज ऑफिसर जो रहेंगे वो भी अगर ये केस में आप लोग का साल आप लोग का इन्वॉल्व रहेंगे तो ये केस को किसके द्वारा निपटारा किया जाएगा। ये आप लोग का नेक्स्ट जो हायर अथॉरिटी रहेंगे उसके द्वारा ही इसको, इसका केस को सॉल्व किया जाएगा, निपटारा किया जाएगा। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। Attendant of a pass holder can be, ये देखिए जब भी फर्स्ट क्लास पास में आप लोग अटेंडेंट लेके जाते हैं तो यहीं पर पूछ रहा है अटेंडेंट ऑफ जो पास होल्डर वो क्या होना चाहिए। देखिए ऑप्शन में चलते हैं, यहीं पर देखिए part time servant, servant, full time paid servant, any person. तो यहीं पर आप लोग का हो जाएगा जो आप लोग का अटेंडेंट रहेंगे, आप लोग का फर्स्ट क्लास क्लास में जो आप लोग का अटेंडेंट आप लोग लेके जाएँगे वो फुल टाइम पेड सर्वेंट होना चाहिए। तो ये आप ऑप्शन सी के साथ चलिए। Higher class pass can be issued on, ये देखिए कोई भी अगर मेडिकल केस हो जाता है तो वही केस में अगर पकड़ लीजिए आप एलिजिबल हैं आप लोग का थर्ड एसी के लिए, तो उसमें भी आप लोग का फर्स्ट क्लास का पास इशू किया जाएगा। तो ये मेडिकल ग्राउंड में ही होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। If disciplinary authority of charged official is also involve in the same case, this case should be dealt with by the, देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हो गया शायद, तो ये देखिए इसका आंसर हम लोग बोले थे कि अगर आप लोग का जो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी जो रहेंगे वो अगर इन्वॉल्व रहेंगे तो इसको आप लोग का, अ, जो केस को निपटारा किया जाएगा। नेक्स्ट हायर अथॉरिटी जो रहेंगे यही सॉल्व करेंगे केस को, इसके हाथ में ही दिया जाएगा। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। रिपीटेड क्वेश्चन ये देखिए आगे ही रिपीट हुआ है। If transfer involves charge, uh, change of station and distance between the old and new station is less than एक हज़ार kilometre then how many days of joining time is admissible. देखिए जब भी कोई गवर्नमेंट ट्रांसफ़र होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र होता है, तो आप लोग को जॉइनिंग टाइम लीव दिया जाता है, ये सबको पता है। तो यही आप लोग का अगर हज़ार किलोमीटर से अगर कम होता है तो यही केस में आप लोग का कितना दिन दिया जाता है, तो यही केस में आप लोग का ये देखिए, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, गलती नहीं होना चाहिए। ये आप लोग का दस दिन दिया जाता है आप लोग का जो पुराना स्टेशन और नया स्टेशन के बीच में जहाँ ट्रांसफ़र हुआ है उसी के बीच में लेस देन अगर हज़ार किलोमीटर से कम होगा तो दस दिन, और हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा होगा, हज़ार और दो हज़ार किलोमीटर बीच में रहेगा, हज़ार किलोमीटर से अगर ज़्यादा हो जा रहा है, जो दो हज़ार किलोमीटर से ये यहीं पर अगर आप लोग का कम है तो वही केस में आप लोग का बारह दिन का दिया जाता है, याद रखिए। और आप लोग का दो हज़ार किलोमीटर से अगर ऊपर होने से ये पंद्रह दिन दिया जाता है। ये तीनों केस आप लोग याद रखिए। ये देखिए मैथ का क्वेश्चन वेरी इजी है, तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको आराम से कीजिए, कोई ऐसा टॉप मैथ नहीं है। तो आप लोग मैथ को अपना सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। तो चलिए चलते हैं फिर आप लोग का सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन में। The Indian Railways introduce a Bharat Gaurav train tourist train to showcase the heritage of which state. ये देखिए आप लोग का जो भारत गौरव आप लोग का ट्रेन चलाया गया है, आप लोग का डिलक्स जो टूरिस्ट ट्रेन है, ये आप लोग का जो हेरिटेज साइज को दिखाने के लिए आप लोग का उसको इंट्रोड्यूस किया गया है। अभी तो बहुत सारा जगह में चल रहा है, लेकिन आप लोग का ये देखिए पहले से जब स्टार्ट हुआ था, ये शायद आप लोग का गुजरात स्टेट का जो हेरिटेज है उसको दिखाने के लिए ही आप लोग का भारत गौरव डिलक्स आप लोग का टूरिस्ट ट्रेन इंडिया में स्टार्ट किया गया था। तो इसके बारे में कुछ अगर आप लोग के पास ज़्यादा जानकारी है तो ज़रूर कमेंट्स में बताइए। Which zone operates the Darjeeling Himalayan railway? ये जो डी एच आर होता है आप लोग का D H R Darjeeling Himalayan railway जो होता है, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कौन सा जोन के साथ ये रिलेटेड है, तो ये आप लोग का क्या हो जाएगा, ये डी एच आर वाला। ये क्वेश्चन भी कोई देखिए एक एग्जाम में आया हुआ है, तो ज़रूर इस टाइप का क्वेश्चन को भी आप लोग अच्छा से देखिए। तो ये आप लोग का जो हो जाएगा ये नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे होगा, तो ये आप लोग का ऑप्शन देखिए <clears throat> ये हो जाएगा।
ये देखिए, ये आप, आप लोग का, अ, which, uh, zone operate the Darjeeling Himalayan railway है, तो आप लोग का 67 का ये क्या होगा आप लोग कमेंट्स में बताइए। ये स-, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे होगा शायद, इसको भी आप लोग कमेंट्स में बताइए। ये देखिए ऑप्शन, अ, सी के साथ चलिए। In which city the wheel and axle plant of Indian railway located. ये देखिए यहीं पर आप लोग का डब्ल्यू ए पी बोल रहा है, व्हील एंड एक्सल प्लांट, जो कि आप लोग का यलहंका बेंगलोर में है। याद रखिए यलहंका बेंगलोर में, ये पुराना नाम ओल्ड नेम है, ओल्ड नेम है। अभी नया में इसका नेम चेंज हो गया है, इसका नाम हो गया आप लोग का आर डब्ल्यू एफ हो गया है। ये हो गया आप लोग का, अ, रेल व्हील कोच फैक्ट्री है, याद रखिए ये आप लोग का रोल रेल, अ, रेल व्हील फैक्ट्री है, तो ये याद रखिए। जैसे कि पहले इसका नाम था डब्ल्यू ए पी था, व्हील एंड एक्सल प्लांट था, जो कि आप लोग का यलहंका बेंगलोर में है। तो आप लोग का इसका आप लोग का देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन, अ, सी के साथ चलिए। Which is the longest distance rail in India. ये देखिए लॉन्गेस्ट डिस्टेंस रेल पूछ रहे हैं, जो कि आप लोग का विवेक एक्सप्रेस को कवर करता है। ये भी क्वेश्चन में बराबर है, विवेक एक्सप्रेस जो कि आप लोग का डिब्रूगढ़ टाउन से आप लोग का कन्याकुमारी तक चलता है। तो ये लगभग लगभग इसका जो डिस्टेंस है आप लोग का 4234 किलोमीटर है। इसमें जो डिस्टेंस कवर करता है आप लोग का जो विवेक एक्सप्रेस है, विवेक एक्सप्रेस ये जो डिस्टेंस कवर करता है ये आप लोग का चार हज़ार दो सौ चौंतीस kilometre, four to three four ये किलोमीटर ये कवर करता है। उसके बाद इसमें देखिए आप लोग का ये टोटल टाइम जो जर्निंग टाइम है आप लोग का 79 आवर्स का जर्निंग है। और इसमें आप लोग का जो इंटरमीडिएट स्टेशन गिरेगा, स्टेशन जो गिरेगा आप लोग का इंटरमीडिएट स्टेशन गिरेगा 57 स्टेशन होके ये इसका स्टॉपेज है, तो ये भी याद रखिए। How much distance in kilometre a train travelling at a speed of 20 K M P H will cover in 4 hours. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का कितना डिस्टेंस कवर करेगा एक ट्रेन जो कि स्पीड कितना स्पीड में चल रहा है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड में चल रहा है, जो कि आप लोग का 4 घंटा में कितना आप लोग का डिस्टेंस कवर करेगा बोल रहा है। तो यहीं पर जैसे कि हम लोग जानते हैं, ये देखिए स्पीड का फार्मूला क्या होता है आप लोग का, स्पीड डिस्टेंस बाय टाइम होता है, इससे आप लोग डिस्टेंस निकाल सकते हैं। तो डिस्टेंस आप लोग का स्पीड गुना आप लोग का टाइम हो जाएगा। तो यही फार्मूला यूज कर दीजिए। यही फार्मूला यूज करने से आप लोग का ये देखिए यहीं पर आप लोग का क्या दिया हुआ है, यहीं पर दिया हुआ है स्पीड दिया हुआ है आप लोग का ट्वेंटी के एम पी एच दिया है और आप लोग का टाइम दिया है। इसको कर दीजिए, सिंपल मैथ है, ये हो जाएगा आप लोग का अस्सी किलोमीटर होगा। तो ये आप लोग का डिस्टेंस जो कवर करेगा चार घंटा में बीस किलोमीटर प्रति घंटा से, ये होगा आप लोग का एटी किलोमीटर होगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Too low welding current in arc welding would result in, ये देखिए अगर वेल्डिंग करते हुए अगर आप लोग का जो वेल्डिंग करंट, ये वेल्डिंग जो करंट होगा पूरा अगर कम हो जाएगा, टू लो हो जाएगा, इसमें क्या होगा, excess peeling of weld metal. ये देखिए यहीं पर होगा वेल्ड मेटल आप लोग का पीलिंग हो जाएगा, एक्सेसिव पीलिंग हो जाएगा वेल्ड मेटल का। तो यही रीजन होगा आप लोग का अगर ज़रूरत से ज़्यादा अगर करंट इसमें लो हो रहा है वेल्डिंग करते हुए। Neutral flame has ratio of the volume of oxygen and acetylene supply. ये देखिए आप लोग का जैसे कि जानते हैं तीन प्रकार का आप लोग का फ्लेम होता है। एक तो आप लोग का न्यूट्रल फ्लेम होता है, जब भी आप लोग का ऑक्सी एसिटिलीन आप लोग का गैस वेल्डिंग करते हैं न्यूट्रल फ्लेम, एक सौ आप लोग का ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम होता है, ये आप लोग पढ़े होंगे, और एक तो कार्बोराइजिंग फ्लेम होता है। तो ये आप लोग का तीन प्रकार जो फ्लेम होता है, यहीं पर आप लोग का न्यूट्रल फ्लेम के लिए पूछा है। तो न्यूट्रल फ्लेम में आप लोग का रेशो पूछ रहा है, ऑक्सीजन एसिटिलीन का कितना रेशो देके आप लोग गैस वेल्डिंग करेंगे, तो ये बराबर रहेगा न्यूट्रल फ्लेम में वन इस टू वन रहेगा, इसको याद रखिए। The temperature of arc in case of arc welding is about, देखिए आर्क वेल्डिंग करते हुए आप लोग का टेम्परेचर, आर्क का टेम्परेचर कितना रेंज होना चाहिए, जैसे कि ये आप लोग का तीन हज़ार पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड से आप लोग का ये आप लोग का हो जाएगा बीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तक ये टेम्परेचर रहता है। तो इसमें आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा the temperature of arc in case of arc welding ये कितना होगा, ये आप लोग का देखिए ये आप लोग का हो जाएगा तीन हज़ार छः सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा टेम्परेचर आर्क का आप लोग का किस केस में आप लोग का ये हो जाएगा जो आर्क वेल्डिंग केस में आर्क का जो टेम्परेचर रहेगा पैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होगा। यही ऑप्शन से अनुसार आप लोग का तीन हज़ार छः सौ डिग्री सेंटीग्रेड लीजिए।
Which of the following is not a type of arc welding. ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं कौन सा आप लोग का आर्क वेल्डिंग नहीं है पूछ रहे हैं। तो इसमें आप लोग अगर चलेंगे देखेंगे ऑप्शन सी में एयर एसिटिलीन या ऑक्सी एसिटिलीन जो होता है वो गैस वेल्डिंग होता है। तो ये ऑप्शन सी आप लोग का सही होगा। ये आप लोग का आर्क वेल्डिंग है नहीं, गैस वेल्डिंग है। Arc welding uses following electric supply. Arc welding करने के लिए कौन सा इलेक्ट्रिक सप्लाई चाहिए? एसी डीसी दोनों सप्लाई में ही आप लोग का देखिए आर्क वेल्डिंग होता है। अगर करंट नहीं है तो डीसी आप लोग का डीसी सप्लाई में भी इसका वेल्डिंग होता है आर्क वेल्डिंग, तो बोथ एसी एंड डीसी होगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। A micrometer usually use to measure. देखिए माइक्रोमीटर जो यूज होता है इनसाइड आउटसाइड दोनों आप लोग का डायमीटर को मापने के लिए यूज होता है, इसको मेजर करने के लिए यूज होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। माइक्रोमीटर हो गया आप लोग का, वर्नियर कैलिपर हो गया, ये सब आप लोग का प्रिसीजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है। इसमें अलग अलग लिस्ट काउंट रहता है। तो यहीं पर आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि आप लोग का मैट्रिक स्केल में, मैट्रिक स्केल में और आप लोग का इंच स्केल में आप लोग का कितना लिस्ट काउंट है माइक्रोमीटर का, ये आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Dash is checked with the tyre defect gauge. देखिए टायर डिफेक्ट गेज से क्या चेक करेंगे? व्हील डिफेक्ट चेक करेंगे। वेरी इजी, गलती मत कीजिए। The minimum measurement that can be correctly read with vernier caliper is called. ये देखिए यहीं पर लिस्ट काउंट का एलसी का बात हो रहा था। लिस्ट काउंट, लिस्ट काउंट जो होता है सबसे कम जो हम लोग मेजरमेंट लेते हैं इसको बोलते हैं लिस्ट काउंट। तो वर्नियर कैलिपर में आप लोग का पूछ रहा है लिस्ट काउंट पूछ रहा है, तो यहीं पर मिनिमम जो मेजरमेंट है वर्नियर कैलिपर का उसको वर्नियर कैलिपर का लिस्ट काउंट बोलेंगे। तो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट का अलग-अलग आप लोग का लिस्ट काउंट रहता है। जैसे कि आप लोग का स्टील रूल का एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, स्टील रूल का आप लोग का कितना होता है स्टील रूल का 0.5 एम एम होता है, एल सी होता है, ये लिस्ट काउंट होता है स्टील रूल के लिए 0.5 एम एम। इसी हिसाब से आप लोग वर्नियर कैलिपर का एम एम में बताइए और आप लोग का इंच में, दोनों स्केल में बताइए लिस्ट काउंट कितना होगा वर्नियर कैलिपर का। What is the full form of PPE? देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट ये होता है पीपीई। जैसे कि आप लोग हेलमेट यूज करते हैं या ग्लोव्स यूज करते हैं, शूज यूज करते हैं, ये आप लोग जब भी आप लोग आ, कुछ आ, जैसे कि आप लोग का मेंटेनेंस में जा रहे हैं तो ज़रूर ध्यान दें, आप लोग का पीपीई रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो what is the full form of PPE? Personal protective equipment. तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। What kind of gloves should be used while handling chemicals? जब केमिकल आप लोग का फैक्ट्री में काम करेंगे या केमिकल जो रिलेटेड काम करेंगे, इसके लिए रबर का ग्लोव्स आप लोग का बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग जो ग्लोव्स यूज करेंगे ये रबर ग्लोव्स यूज करना बहुत ही ज़रूरी है। ऑप्शन ए के साथ चलिए।
नेक्स्ट चलते हैं, an induction motor works with. ये देखिए इंडक्शन मोटर जो किसके माध्यम से काम करता है, एसी या डीसी में काम करता है या बोथ एसी और डीसी में काम करता है। इंडक्शन मोटर हमेशा आप लोग का एसी सप्लाई में काम करता है, याद रखिए। तो 81 का बी के साथ चलिए। Which of the following will happen in a transformer when the number of secondary turns is greater than the number of primary turns? ये देखिए आप लोग का जैसे कि यहीं पर आप लोग का प्राइमरी टर्न है, यहीं पर आप लोग का सेकेंडरी टर्न अगर ज़्यादा हो गया, इसका मतलब ये क्या होगा, स्टेप अप हो जाएगा। अगर सेकेंडरी टर्न आप लोग का कम हो जाएगा तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो जाएगा, याद रखिए। तो यहीं पर आप लोग का जो पूछ रहे हैं कि secondary turns greater than primary turns, इसका मतलब ये वोल्टेज को क्या करेंगे आप लोग, स्टेप अप करेंगे। तो याद रखिए यहीं पर ऑप्शन क्या होगा, तो 82 का ये देखिए ऑप्शन <clears throat> ये के साथ चले, the voltage get step up, हम लोग स्टेप अप करेंगे। यही आप लोग का जो <clears throat> transformer का यही प्रिंसिपल होता है। What is the purpose of circuit breaker in electrical system? Electrical system में सर्किट ब्रेकर यूज करते हैं। देखिए इलेक्ट्रिकल से बहुत क्वेश्चन आया हुआ है। तो सर्किट ब्रेकर जो यूज करेंगे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में क्या चीज़ के लिए करेंगे, to protect against over current and prevent electrical fires. ये देखिए जो आप लोग का सर्किट ब्रेकर का क्या काम होता है, ये आप लोग का जो ओवर करंट से आप लोग का सर्किट को बचाता है। इसके बाद जो शॉर्ट सर्किट होकर जो फायर, इलेक्ट्रिकल फायर ना हो, इसके लिए आप लोग का सर्किट ब्रेकर यूज होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। What is the primary function of an inverter in an electrical system? ये देखिए प्राइमरी फंक्शन पूछ रहे हैं इन्वर्टर का इलेक्ट्रिकल सिस्टम में, जो कि आप लोग घर में भी इन्वर्टर यूज करते हैं। जब भी आप लोग का एसी करंट सप्लाई चला जाता है तो क्या होता है, उसको आप लोग इन्वर्टर का माध्यम से देखिए आप लोग काम चलाते हैं, फिर से आप लोग का जो लाइट, पंखा, कूलर ये सब चलता है। तो यहीं पर इन्वर्टर का जो आप लोग का फंक्शन पूछ रहा है, तो इन्वर्टर का फंक्शन क्या होगा, to convert DC direct current to AC. ये देखिए यहीं पर आप लोग का इन्वर्टर जो होता है, आप लोग क्या करते हैं, डीसी से एसी करता है। आप लोग का इन्वर्टर में देखिए बैटरी है, तो बैटरी का आप लोग का जो <clears throat> DC है उसको एसी में कन्वर्ट करता है। तो याद रखिए आप लोग का इन्वर्टर का काम होता है कन्वर्ट डीसी टू एसी।
Which of the following devices is commonly used to protect sensitive electronic equipment from voltage spikes? ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग का जो वोल्टेज स्पाइक्स आप लोग का बचने के लिए, आप लोग का इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को बचाने के लिए आप लोग का जो सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है इसको वोल्टेज आप लोग का अप डाउन से बचाने के लिए आप लोग का डिवाइस यूज होता है। तो इसका नाम क्या है? तो ये हो जाएगा आप लोग का क्या होगा, ये हो जाएगा ऑप्शन डी के साथ चलिए सर्ज प्रोटेक्टर हो जाएगा। ये क्या होगा आप लोग का 85 का देखिए ये हो जाएगा आप लोग का सर्ज प्रोटेक्टर हो जाएगा। तो ये आप लोग जो यूज करते हैं आप लोग का जो इलेक्ट्रॉनिक आप लोग का इक्विपमेंट है, ये वोल्टेज आप लोग का अप डाउन स्पाइक होगा, इसमें आप लोग का बचाने के लिए ये डिवाइस यूज किया जाता है। इसका नाम है surge protector. What amenities are to be provided to workers in a clean and safe workshop? देखिए यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का जो एमिनिटीज है, क्या क्या एमिनिटीज हम वर्कर को प्रोवाइड करेंगे आप लोग का क्लीन और सेफ वर्क प्लेस के लिए। तो ये देखिए आप लोग का <clears throat> एक्सेस टू टॉयलेट, टॉयलेट का सुविधा होना चाहिए। जो भी आप लोग का एम्प्लॉई वर्कर सब काम कर रहे हैं उनका आप लोग का <clears throat> वर्क प्लेस में टॉयलेट का सुविधा होना चाहिए। Clean drinking water, drinking water का फैसिलिटी होना चाहिए, फर्स्ट एड किट होना चाहिए। तो ये डी के साथ चलिए ऑल ऑफ the above हो जाएगा। For restoration of derailed diesel और AC locomotives in a dead end siding, what is the maximum working radius of 140 ton BD crane? ये देखिए यहीं पर आप लोग का मैक्सिमम वर्किंग रेडियस पूछा है 140 टन बीडी क्रेन के लिए। तो ये क्या होगा, ये आप लोग का हो जाएगा 16 मीटर होगा। आप लोग <clears throat> 140 टन का आप लोग का मैनुअल देख सकते हैं, इसमें चेक कीजिए। जैसे कि मैं आप लोग का जब भी आप लोग का कोई रिस्टोरेशन का काम होगा, ड्रिलमेंट का काम होगा, आप लोग का जो 140 टन बीडी क्रेन यूज होता है तो मैक्सिमम वर्किंग रेडियस जो होता है 16 मीटर होता है। What do the term UT stands in an UT crane? ये देखिए यूटी क्रेन जो यूज करते हैं इसका फुल फॉर्म पूछ रहा है सीधा सीधा, तो यहीं पर फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन हो जाएगा। तो ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। In a railway workshop, what are the sum of the potential safety hazards that can result from poor housekeeping practices? ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है रेलवे वर्कशॉप में खराब हाउसकीपिंग प्रथाओं के परिणाम स्वरूप संभावित सुरक्षा खतरे क्या हो सकते हैं। तो यह ऑप्शन ठीक से देखिए, तो यहीं पर क्या होगा, increase risk of slips, trips and falls, ये हो जाएगा आप लोग का सही, आप लोग का 89 का सही आंसर हो जाएगा। क्या बढ़ जाएगा, रिस्क ऑफ स्लिप बढ़ जाएगा, ट्रिप्स एंड फॉल ये आप लोग का बढ़ जाएगा। तो ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए।
Brake caliper unit in LHB coaches mounted on, brake caliper कहाँ लगा हुआ रहता है? बॉगी क्रॉस बीम, एकदम गलती मत कीजिए। What is the primary function of a compressor in an industrial setting? ये देखिए जो हम लोग कंप्रेसर यूज करते हैं इंडस्ट्रियल, अ, वर्क के लिए, इंडस्ट्रियल सेटिंग के लिए, तो इसका प्राइमरी फंक्शन क्या होता है कंप्रेसर का? तो ऑप्शन में चलते हैं। तो यहीं पर आप लोग का सही आप लोग का जो ऑप्शन होगा, देखिए to increase the pressure of gases और एयर। ये देखिए यहीं पर कंप्रेस्ड एयर का, कंप्रेसर का काम क्या होता है, कंप्रेस्ड करता है आप लोग का गैस और एयर को कंप्रेस्ड करता है। तो इसका क्या होता है, प्रेशर को इंक्रीज होता है। तो प्रेशर इंक्रीज करके इसको क्या किया जाता है, कंप्रेस्ड किया जाता है, याद रखिए। What is the role of a compressor inlet filter in its operation? ये देखिए कंप्रेसर में जो इनलेट फिल्टर रहता है तो इसका क्या रोल होता है, तो इसका रोल होता है to remove contaminant and debris from the incoming air. ये देखिए, सॉरी फ्रेंड्स, ये देखिए आप लोग का कंप्रेसर में जो इनलेट फिल्टर का काम क्या होता है, to remove the contaminants and debris from the incoming air. जो इनकमिंग एयर आता है उससे जो आप लोग का धूला, मॉइस्चर ये सब वगैरह रहेगा, इसको क्या करेगा, रिमूव करेगा। जो इनलेट फिल्टर है ये छलनी करके आगे बढ़ाएगा, ये आप लोग का छान के ही शुद्ध जो रहेगा एयर, क्लीन एयर, उसको छोड़ेगा। तो यही काम होता है इसका। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Fire extinguisher should be refilled, ये देखिए ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, गलती नहीं होना चाहिए। फायर सिलेंडर जो फायर एक्सटिंग्विशर इसको रिफिलिंग करते हैं, अग्निशामक को एक साल में फिलिंग करते हैं, रिफिल करते हैं। DCP type fire extinguisher is suitable to extinguish dash fire. जो dry chemical powder type fire cylinder होता है, एक्सटिंग्विशर होता है, ये हर तरीके का आग को बुझाता है। तो ऑप्शन डी के साथ चलिए। What portable power tool is use to make round holes through wood और मेटल। ये देखिए पावर टूल यूज करेंगे आप लोग का, पोर्टेबल पावर टूल यूज करेंगे क्या चीज़ के लिए, राउंड होल्स करेंगे, किसका, किस किस में करेंगे आप लोग का वुड, लकड़ी और मेटल में। तो ये होता है ड्रिल होता है, ये देखिए हैंड ड्रिल आप लोग का पावर ड्रिल, इसके माध्यम से आप लोग का लकड़ी और मेटल में आप लोग का राउंड होल करते हैं, ड्रिलिंग बोलते हैं उसको।
Which of the following hand tools is unsafe, ये देखिए ऑप्शन दिया हुआ है कौन सा हैंड टूल्स आप लोग का अनसेफ है। तो जैसे ऑप्शन में आप लोग चलेंगे, देखिए ए और बी ऑप्शन आप लोग रीड कीजिए, उसके नीचे चलते हैं। अगर सही से आप लोग ऑप्शन में चलेंगे तो अगर ऑप्शन को ठीक से पढ़ेंगे, ये देखिए यहीं पर आप लोग का ऑप्शन सी में देखिए ये हैमर विथ डेंटेड हेड, अगर आप लोग का जो हैमर यूज कर रहे हैं उसका हेड अगर डेंटेड है, मतलब कहीं पर लग गया है, घिस गया है, टूट गया है, ऐसे डेंटेड हेड वाला आप लोग हैमर यूज मत कीजिए, इसमें आप लोग का एक्सीडेंट होने का चांसेस बढ़ जाएगा। तो इसका हेड सही रहना चाहिए, डेंटेड हेड वाला हैमर कभी भी यूज नहीं करना है। Which of the following hand tools is unsafe, ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं, ये देखिए ये क्वेश्चन फिर रिपीट हो गया शायद यहीं पर। देखिए आप लोग का क्या है, ये hammer with dented head, dented head वाला आप लोग को कभी भी यूज नहीं करना चाहिए। What is hock bolting primarily used for an industrial application. देखिए हॉक बोल्टिंग जो यूज करते हैं हम लोग, तो इसको जो यूज करते हैं इसको क्या करेंगे, दो आप लोग का सीट्स रहेगा, प्लेट्स रहेगा, उसको जॉइनिंग करेंगे, फास्टनिंग करेंगे, यही चीज़ के लिए यूज होता है। तो टू जॉइनिंग और फास्टनिंग स्टील कंपोनेंट्स, जो स्टील कंपोनेंट्स रहेगा इसको जॉइनिंग और फास्टनिंग करने के लिए हॉक बोल्टिंग यूज करते हैं। तो अभी आप लोग का जो गुड साइड में काम करते हैं कौन सा वागन में हॉक बोल्टिंग यूज होता है, ये आप लोग के लिए क्वेश्चन है, कमेंट्स में ज़रूर बताइए। If you suspect a head और नेक इंजरी what will you do, ये देखिए आप लोग देख रहे हैं कि आप लोग यहीं पर देखिए यदि आपको सिर या गर्दन पर चोट का संदेह है तो आप क्या करेंगे। पकड़ लीजिए किसी कारण आप लोग का <clears throat> चोट हुआ है आप लोग का सिर या गर्दन पर, तो आदमी को आप लोग सपोर्ट करके उसको बैठाएंगे, इसको फिर जितना जल्दी होगा इसको मेडिकल असिस्टेंस के लिए आप लोग को एम्बुलेंस को बुलाना है या आप लोग का हॉस्पिटल को तुरंत लेके जाना है। तो ये काम पहले करना है। तो support the head and neck in the position found, ये देखिए उसको पहले मूवमेंट कराना नहीं, इधर उधर नहीं कराना है, उसको सपोर्ट करके रखना है। तो ये आप लोग का ये देखिए ऑप्शन ए के साथ चले, support the head and neck in the position found, जो पोजीशन में आप लोग का ये देखिए कुछ आप लोग का इंजरी हुआ है वही पोजीशन में सपोर्ट करके रखना है, इधर उधर हिलाना नहीं है, जितना जल्दी हो सके उसको मेडिकल असिस्टेंट के लिए लेके जाना हॉस्पिटल बहुत ही ज़रूरी है।
To treat nose bleed hold pressure on the bridges of nose and have the person. ये देखिए नक्सीर का आप लोग का जो इलाज करने के लिए नाक के पुल पर दबाव रखें और व्यक्ति को, ये देखिए जब भी आप लोग का नाक से आप लोग का ब्लीडिंग हो रहा है, आप लोग का ब्लड निकल रहा है, तो वही कंडीशन में क्या करना है, जैसे माने आप लोग का थोड़ा सा आगे के, आगे की तरफ फॉरवर्ड, फॉरवर्ड होके आगे तरफ झुक के आप लोग को रखना है और आप लोग का जो नाक को आप लोग कम से कम 10 मिनट तक दबा के रख दीजिए। इसमें क्या होगा, ब्लीडिंग बंद हो जाएगा। किसी कारण अगर ब्लीडिंग बंद नहीं होता है तो आप लोग को जैसे भी मेडिकल असिस्टेंस लेना पड़ेगा, हॉस्पिटल जाना पड़ेगा। तो ये आप लोग को क्या करना पड़ेगा, आपको सर को थोड़ा आगे की तरफ झुका के रखना पड़ेगा और फिर नाक को आप लोग दबा के रखिए 10 मिनट तक। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ये देखिए हंड्रेड का आप लोग का हो जाएगा, ये हो जाएगा लीन स्लाइड फॉरवर्ड हो जाएगा, आगे की तरफ थोड़ा झुक जाइए। चलिए राजभाषा सेक्शन में चलते हैं आप लोग का। How many articles are there in the part 17 of the constitution. ये देखिए पार्ट 17 में आप लोग का पूछ रहा है कि कितना आर्टिकल्स है, कितना अनुच्छेद है, तो ये हो जाएगा 9 अनुच्छेद है। जैसे कि तीन सौ तिरालीस से आप लोग का 351 तक ये रहता है पार्ट 17 में। तो ये टोटल 9 आप लोग का आर्टिकल्स है। Name of the category of the employees whom Hindi training is not required. Hindi training किसको ज़रूरी नहीं है, दरकार नहीं है, जिसका कि आप लोग का मातृभाषा जो कैटेगरी ए वाला जो स्टेट है, रीजन है, इसमें क्या होता है, मैक्सिमम जो स्टेट्स हैं सबका मातृभाषा हिंदी है, तो इसमें आप लोग का हिंदी ट्रेनिंग ज़रूरी नहीं है। कि कैटेगरी ए या रीजन ए का क्षेत्र में जो भी एम्प्लॉय आते हैं उन लोग को हिंदी ट्रेनिंग का, आप लोग का हिंदी ट्रेनिंग का कोई भी आवश्यकता नहीं है, याद रखिए। Into how many regions Indian states have been classified according to official language rule. देखिए आप लोग का ऑफिशियल लैंग्वेज के रूल के अनुसार इंडिया को, भारत को 3 रीजन में बांटा गया, क ख ग क्षेत्र या ए बी सी रीजन जिसको बोलते हैं। How many Hindi courses are prescribe for central government employee. Central government employee के लिए कितना भाषा हिंदी पाठ्यक्रम आप लोग का निर्धारित किया गया है, ये है 3 पाठ्यक्रम है, जैसे कि आप लोग जानते हैं, प्रबोध, प्रवीण और प्राज्ञ होता है। Which part of the constitution contains provision regarding official language. संविधान के किस भाग में राजभाषा से संबंधित है, ये देखिए पार्ट 17 हो जाएगा, तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। पार्ट 17 में ही आप लोग का ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में प्रोविजन है।
What is the official language of Union of India? ये देखिए यूनियन ऑफ इंडिया का आप लोग का यूनियन ऑफ इंडिया का क्या पूछ रहा है, ऑफिशियल लैंग्वेज पूछ रहा है, जैसे कि हिंदी होता है और स्क्रिप्ट होता है देवनागरी होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। According to official language rules Odisha falls under which region? ये देखिए उड़ीसा कौन सा क्षेत्र में आता है, आप लोग का ग क्षेत्र में आता है, रीजन सी में आता है। At present how many language are enlisted in the eight schedule of the constitution? देखिए आठवीं अनुसूची में अब तक कितना भाषा को आप लोग का शामिल किया गया है, इसमें है ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बाईस भाषा है। तो इनिशियल ये भी क्वेश्चन आता है, इनिशियल इनिशियली जब आप लोग का आठवीं अनुसूची में कितना भाषा था, ये भी क्वेश्चन आता है, याद रखिए, ये कमेंट्स में बताइए बोलूँ। Who is the chairman of central Hindi Samiti या कमिटी? आप लोग का सेंट्रल हिंदी जो कमिटी होता है उसका चेयरमैन प्रधानमंत्री जी होते हैं। ऑप्शन ए के साथ चलिए। According to official language rules Uttar Pradesh falls under which region? ये देखिए यूपी पूछ रहा है, रीजन ए में आता है, का रीजन में आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए आप लोग का WALTAIR DIVISION का जो टेक्नीशियन थ्री का क्वेश्चन पेपर यहीं पर आप लोग का ख़त्म हो रहा है। जैसे कि आप जैसा हम लोग भी ड्यूटी करते हैं तो जब भी टाइम मिलता है आप लोग का सेवा के लिए ये सब हम सॉल्व करते हैं। तो आप लोग भी इसका जो भी फैसिलिटी है आप लोग को इसको <clears throat> बढ़िया से आप लोग को प्रिपरेशन में लगाना है। तो आप लोग के पास भी ऐसा कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर सेंड कर सकते हैं। तो आप लोग प्रिपरेशन बढ़िया बढ़िया रखिए। जैसे कि आप लोग का डिपार्टमेंटल क्वेश्चन देखिए हर डिवीज़न जोन में बीच बीच में हो रहा है, तो आप बढ़िया से प्रिपेयर होंगे तब जाके सक्सेस मिलेगा। <clears throat> तो देखिए ये जो चैनल में आप लोग का कम्युनिटी सेक्शन में देखिए, कम्युनिटी पेज में क्लिक कीजिए, टैप कीजिए, उसमें देखेंगे आप लोग का क्लिक करने से डेली देखिए दस से बीस क्वेश्चन आप लोग के लिए लोड हो रहा है, उसको भी प्रैक्टिस कीजिए, वो भी बढ़िया काम में आएगा। और वीडियो को आप लोग का फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, क्वेश्चन सब भी शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय जगन्नाथ दोस्तों।